हेलो स्टूडेंट्स लास्ट लेक्चर वीडियो में हमने पढ़ाता कि शौट कॉलम को विद एक्जियल लोडिंग कैसे हम डिजाइन करते हैं ठीक है अब आज हम देखेंगे कॉलम सब्जेक्टि टू एक्जियल लोडिंग एंड बेंडिंग बेंडिंग कब डवलब होती है जब लोड में कुछ इसेंट्रिसिटी होती है तो उसमें बेंडिंग के लिए डिजाइन हमें करना पड़ता है जैसे कि IS456 कहता है कि यह मिनिमम अगर लेस देन इक्वल टू.05D डी आपकी है लैटरल डैमेंशन तो वह एक्जैल लोडिंग ब में केवल एक्जैल लोडिड है ठीक है बट अगर यह मिनिममम ग्रेटर देन 0.05 इंटू लेटरल डैमेंशन हो तो उसकेस में कॉलम जाओगा एक्जैली प्लस बैंडिंग मूमेंट तो नों के लिए डिजाइन होगा ठीक है यहां तक कोई डाउट नहीं है इसमें तो यह क स्ट्रेन इस हाइली कॉंप्रेस फाइबर इस 0.035 माइनस 0.75 ताइमस इस टेन अट लीस्ट कॉंप्रेस फाइबर फोर नो टेंशन कंडिशन ठीक है इसमें देखो उसको समझ लेते हैं पहले यह मॉड ओफ फिलर को समझने पर यह एक्जैली कॉंप्रेशन है कोई बेंडि केस्टू में कहा है कि अगर कॉंप्रेशन विट बैंडिंग और निट्र एक्स लाइए कर रहा है हमार क्रो सेक्षिल के अदर ही यह हो सकता है उसके एच पर लाइए कर रहा हो लेकिन अंदर ही है बहर नहीं पीच्जैली तब जो एक्स्ट्रीम फाइबर पर जो मैक्सिम स् नहीं है और निट्र लेक्स लाइख आँकर रहा है आउटसाइड इसक्षिन उसकेस में अगर आपको मैक्सिमम स्ट्रेंग निकालनी है आपको एक्स्टीम फाइबर पे तो जो मैक्सिमम थे आपके उपर वाले इसकेस में आपका टेंशन फेलर इसकेस लेना है और थाड़ आपका टेंशन फिलर इंकेस स्टील फिल विफोर अल्टीमिन स्टेंग कंक्रेट इस मैक्सिम वैल्यू यह ठीक है यह एक्सिस हैं यह अगर English लोडी अगर आप अगर अगर्याय फ्यू देखें को लल्म को को सेक्ष्षन रेक्टैंगूलर्य देकी सरकूलर रहें जो पिए यह उसके जो एक्सिस हैं यह अगर लोडिंग अमारी एक्सिस की अलॉंग लग रही है यहां पे लुद्द रहे हैं यहां यहां पे लग रह music ूप जित्पर दोड़ फोर्ष लग रहे है अगर मोमेंट है इस एक्सेस पर निकाल नहीं है तो पी यू मंटिप्लाइबाई यी तो मुमेंट यह जाएगी हम पी यू के लिए डिजाइन कर रहे है प्लस इस मुमेंट के लिए डिजाइन करना होगा अच्छा अब क्या आया कि है ना इसी केस को लेके कर्व डिजाइन होगे डिजाइन और सच कॉलम इंवॉल्व कॉम्प्लिकेटिड और लेंदिक करिकुलेशन ठीक है बेजन और एग्जाइट अनलसिस ऑफ सच कॉलम इंट्रक्शन कर्व है इस बीन डवलप्ट इस कर्व है डिजाइन डिजाइन गिवाने एसपेश इसे डिजाइन हैं इसको समझना आर्ची सी डिजाइन में कुछ एलिमेंट्स को डिजाइन करना बड़ा कॉंप्लिकेटिड होता है और कुछ की कैल्कुलेशन बहुत लेंदी होती है तो इनको कम करने के लिए ना एक कोड बनाए सबस्क्राइए है ठीक है तो कोलमक की केस में उसबह इस तरह की करव दीवी है जिसमें एक साइड आपका घ्ust गर यहां पर अगहर देрах बांट बैलेंज बैलेंस होता है balance लगाने की आपका एक ही टाइम पे maximum stress पहुच रही है आपकी तो इस कर्व की help से हम इन दोनों को find out कर सकते हैं या फिर इन दोनों की help से हम percentage of steel find कर सकते हैं इस कर्व को एक कर मिलेगा कहा पर आपको यह SP 16 special publication code 16 इसको design handbook भी कहते हैं उसमें आपको मिल जाएगा और यह formula ही याद करने के ज़रूत नहीं है आपको आपको जो चार्ट होगी उसमें लिखा हुआ है आपका बस code की चार्ट exam में मिल जाएगी तो देखिए देख लेते हैं कुछ इस तरह की हमारी चार्ट होती है यहाँ पर लिखा हुआ है जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है close 13.2 पर ही मिल जाएगी आपको चार्ट नंबर 31 बहुत सारी चार्ट होंगी जैसे कि fy 415 के लिए अलग होगी 500 के लिए अलग होगी उस साथ में d by d ratio cover by overall depth का रेशियो के according point zero five point zero one इस तरह से point zero one five point zero two चार यानि कि fe 415 की चार हमारे पाद चार्ट होगी तो आपको यह दो वैल्यू देखनी है और उससाब सब चार्ट को select करना कि कौन सी चार्ट हमें चाहिए ठीक है उसके बाद आपने सिबसे पहले क्या किया आपको numerical में दिया हुआ हुआ है कौन जब भी आप एक्जाम में बैठ होके और आपको चार्ट मिलेगी सबसे पहले आप देखोगे numerical में grade कौन सा दिया है और चार्ट में कौन सी है तुरह आप एक्जाम और को बोलोगी कि चार्ट सही है या रोंग है तो इक भी होता है कि numerical में दिया हुआ फी चार्ट सब पंद अब आपके पास तीन डाटा है आपके पास यह है और पी बाइ एक सी के सबसे पहले आपने देखा फिर आपने देखा दी बाइड डास इन दोनों से आपने स्लेक्क कर लेए पहुंसर चार्ट चाहिए अब आपको नुमेरिकल में क्या पूछागा परसंटेज जो स्टील निकालना को पूछाए डिजाइन के लिए तो आप ये दोनों की हेल्प से आप वो पॉइंट निकाल लोगे जहां पर हमें इसकी वैल्यू में जाएगी अगर ये गीवन है य हुए तो तरह से इन तीनो में से आपको फिर निकल जाए ये निकल जाएगा माल लीजिये आपको अदा अ そう एक फिर नहुंसर अन्टब कर सकते हैं है तो यह तो यह चास यह धी चाट नंबर 32 गोग हमें zij व्युक्त गया हूँ है तो steps क्या है design करने के लिए सबसे पहला step है कि आपको d by d ratio निकालना है f e आपको पता होना चाहिए और उससे आप क्या करोगे select करोगे chart को calculate करना है आपको यह दोनों चीज इन दोनों के correspondence से आप से p by fc के value निकालनी है और फिर डिजाइन कर देना है उसके बाद आपको एससे निकल जाएगा पी निकल गया तो एससे निकल जाएगा पी परसंटेज आप स्टीर एससे एरिया उस्टीर ठीक उसके बाद आपको design of lateral ties lateral ties लास्ट वीडियो लेक्चर में जो आप में short column के लिए की थी spiral और lateral कैसे करते हैं सेम वह procedure आपको न्यूज करना है हम numerical देखते हैं तो ओके short column reinforcement concrete का size given है ठेक है six bar of 20 डाय है यह एससी given है size given है एससी given है यह पी हम निकाल सकते है प्रसेंटेश स्टीर एक्वरी डिस्टिविट फेसे डिटर्माइन अल्टिमेट लोड कैपसिटी अल्टिमेट लोड यानि पी यू हमें निकालना है मुमिट गीवन है डिटर्माइन कंक्रेट और स्टिर गीवन है वाग बहुत इजी सबसे पहले आपको क्या करने गीवन डाटा है बी है कैपिटल डी है स्मॉल डी डैस है एक सी के अपवाई यह एडिया अपका इससेंग लाएगा एम यू गीवन है आपने क्या किया मुँआ एफ सी वी और यहां पर ता यहां पर यहां पर यहां पर ता यहां आपकी यह वाली तो आपको दो पता है पी यह आप निकालना है तो चलिए फे छार्ट देखते हैं Iland हमें कौन चार्टम्र बंस चार्ट मिलेगी चार्ट थिथे चर्ट नमबर 45 था धीस प्रस चलते और वैलुवां के लिटे अच्छा ये हो सकता है कि इस नमयरीकल को जिए द्योफ में तो उस पर भी धिहान दखना चलो देखते हैं यह है 0.104 और यह कितना है हमारा 0.078 ठीक है चार्ट नंबर 32 32 13 % of steel थी 0.78 तो % of steel में दिया हुआ है 0.06 और 0.08 यानी कि हमें इसकी वैल्यू लेनी होगी इसकी वैल्यू लेनी होगी इंटरप्वलेशन से फिर हमें पर देखो ध्यान से ये है आपका 0.01 0.11 0.12 0.13 0.14 0.15 0.16 0.17 0.18 0.19 0.2 अब 0.104 यानि कि इन दोरों के बीच में आए रहा है यहां पर कहीं लाई करेगा यहां पर ठीक है सेंटर हो गया 0.105 थोड़ा सा धहले लेते हैं यहां पर इसको अगर सीधा कि जब रफली है क्यों ठीक है इसको रफली में एक लाइन ख 0.8 यहां पर एक वैलीव यह मिलेगी है हमें और 0.68 वैलीव यह मिलेगी और हम इंटर पॉलेशन से वैलु निकाल लेगें avat त्हीक है सिंपल है बहुत कुछ इसमें ऐसा नहीं है कदेखें क्या किए है तो किसमें ये अनने हमारे पास ये obsessed इस में अनन सीजार निकाला है My चार्स तो देखिए प्लाइब सिक 106 में इसकी वैली इतनी आ रहे हैं पड़ हमें इसमें चाहिए तो इंटर्पॉलेशन लगाएंगे और इससे पी यू बाइ एक सी के बीडी के वैल्यू पॉइंट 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 रखना है इसमें कुछ भी नहीं करना स्टेप याद रखना है वसा आपको नेक्श नुमेरिकल रिटरमाइन दे बेंडिंग कैपसिटी ओके मुवमेंट निकालना है इसमें कोलम साइज गीवन ए एक शी विवन है तू साइड कॉलाम सब्जेक्ट्ट्व एक जय लोट विवन ए कंक्रीट स्टील गिवन आ डी डास गीवन है बहुत सिंपल है बीगए डी गीवन है, डी डास गीवन है, ASE निकालनेंगे, FCK, FY, PU गीवन है, ASE गीवन है, उससे परसेंटेज अउस्टील निकलिगे, यह हमारा PY, FCK निकलिगे, जो हम करण में देखेंगे, 0.63, याद करो, 0.60 की वैल्लिव हमें पता है, चार्ट में और 0.8 की, और यह इंटरप नुमबर 32, और फिर वही सेम इंटरपॉलेशन से हमारे PY, FCK, BD और PY, FCK यह गीवन है, तो मुमेंट बाइ, FCK, BD2.13 आ गई, फिर M.U.Y, हमने 95 क्लेंट कर लिया है, ठीक है, एक बार चार्ट देखना और बता देता हूं, मैं आपको एक बार और फिर बार बार में हर न BD, और यह जो ब्लैक ब्लैक कर्व है, यह आपकी PY, FCK, P है आपका परसेंटेव स्टी, इन तीनों में से कोई एक अन्नोन ओगा हो, जो हर नुमेरिकल आपको निकालना हो, ठीक है, डिजाइन का नुमेरिकल आता है, तो पी अन्नोन ओगा, ठीक है, अब आपको इसकी वैल पता है, 048 की निकालने हैं, तो इंटरपोलेशन से वैल्यू आप निकालना होगी, यह नुमेरिकल हो गया, यह नुमेरिकल भी हो चुपा था, नेक्स नुमेरिकल, डिजाइन करना है, एक स्क्वेर कोलम, जिसमें 500 mm साइड है, तो दूस्रे साइड है 500 mm होगी, तीउ ही दि होगा ultimate load carrying capacity eccentricity delay 180 mm, grade दिया होगा, ठीक है, तो dimensions हमें यहाद है, lateral dimension में पता है, capacity पता है, eccentricity पता है, FC के पता है, Fy पता है, और M U by F C K B D square निकाल आप M U कहा है M U तो given नहीं है तो M U मैंने बताया था P U by its entity तो इससे हमारा M U निकल जाएगा तो M U by F C K B D square और ये दोनों रेशन निकल गए है इन दोनों वो चार्ट नमर 32 में देखके हम क्या निकाल लेंगे P by F C K इसमें करेंगे तो percentage of steel कर जाएगा डाया एज्यूम कर लेंगे इससे percentage of steel से यसी निकाल सकतो है इसली यह बहुत अफिट डाया एज्यूम करके आप प्चीस का डाया एज्यूम कर लिया नंबर ऑफ और आप यहां तो यहां थोड़ा सा दिहन देने वाली बात है थोड़ा सा पर पर सेंटेज ऑफ स्टील कर्व से मिलिया है और एडिया ऑफ स्टील हमाई इस फॉर्मले से हमने निकाल लिया है यहां तब कोई दिक कर लिए इसके बाद क्या करते हैं डाया एजूम कि हमने 25 अगर 25 का डाया में एजूम कर रहा हूं तो नंबर और बार जो आगे 6.62 इसक किसी स्क्वाइर कोलम में 7 बार हम नहीं डाल सकते हैं ठीक है एक दो तील चार पांच छह साथ इस तरह से बार हमारा अरेंजमेंट नहीं होती है सिमेट्रिकल होता है या तो दोनों फेस पे होंगे तो हम साथ को आठ कर दें अगर मैं इसको आठ करता हूँ साथ बार इस नो तो तीस के हमने प्रोवाइड कर दिए ठीक है तो यह सेमेट्रिकल भी हो गया लैटरल टाइस सेमेज लास लेक्चर डाय आउफ टाइस सिक्स एमें पिछ फाइंड करनी है तो इंती जो भी आपका हमें नहीं करना चाहिए तो टू-फुटी अगर ले और जो और जो इसी लेक्चर में नहीं चीज़ ह्या फ़ास्ट आ जूड़ा in that यहां क्या क्या है जैसे कि पिछ का है, pitch की कैसे निकालते हैं, pitch होती है, इस पेसिंग, lateral ties की कैसे निकालते हैं, वो दिया हुआ है, diameter कैसे इसलिट्किया है वो लास लेक्चेर में गिए नेक्स्ट निमेरिकल है, डिजाइन और इंफॉ, circular column डिजाइन करना है ठीक है 500 गया है कैपस्टी दिया हुई है मुमेट दिया हुआ है ठीक है तो सब कुछ दो गीवन है देखते हैं क्या दिक्क्त करेंगे अगर हम 20 mm तक का डायो एज्यूम किया है तो फवाई-डाइसू ठीक है लेकिन अगर 20 से हम ज्यादा यूजज करेंगे तो फिर 240 mm इसकी स्ट्रेंथ लेकर चलेंगे तो पहले तो डीवाई-डीडेस क्यूंकि पचास mm के लिए कवर एज्यूम कर लिए और एफिडाइसू चार्ट नंबर 52 से पीवाई-एपसी के यह आगे परसंटेज ऑफ स्टील से आप एरिया ऑफ स्टील निकाल लोगी यह अब यहां ध्यान देना अगर आप 20 mm का डाया यूज करें तो एरिया ऑफ स्टील खीक है लेकिन आप 20 से ज्यादा का डाया यूज करो तो फिर एरिया ऑफ स्टील चेंज करना होगा फिर वह 240 के लिए निकालना होगा इतना बढ़ जाएगा एरिया फिक है तो हम आठ बार 25 के डायमेंटर के हम एज्यूम कर रहे हैं प्रोवाइड कर रहे हैं इसका इरिया फिटेल 3926 आजाएगा लेटरल टाइज लास्ट लेक्चर में डाया ओफ टाइज इन दोनों से कम नहीं होना चाहिए 6 8 mm हमने एज्यूम कर लिया पिच नॉट लेस देन दिस तो 300 mm हमने एज जाए डिजाइन सब्कुलर कोलम इस पाइरल रिंफोस्मेंट तो लास्ट लेक्चर में शौट कोलम वाले में पूरा बता चुका हूं कैसे इस पाइरल रिंफोस्में प्रवाइड करते हैं बस एक चीज़ का इस कोलम में धिहान रखना है आपको अपने जहां जहां पी यू यूज किया हूं के धिस्टीया व याद होगे की पी यू की वैल्यू किसमें इस्पाइरल में क्या होती है 1.05 से मंटिप्लाई करते हैं तो आपको पी यू की वैल्यू यहां पर क्या लेनी है 1.05 टाइम्स तो फिर यह रेश्यो चेंज जाएगा फिकर में पॉइंट ही दूसरा आएगा फिर सब कुछ डिजाइन सेम इस पार लोग है राम से बस पी यू की वैल्यू चेंज करनी है उसके बाद यह असाइंग्मेंट है बहुत छोटा असाइंग्मेंट है आपको तीन से चार दिन के अंदर देना है थियोरी का है चार कॉस्चन है ठीक है यह मैं अटेच कर दूँँगा यह फाइल भी अटेच कर दू कि क्या करना चीए तो कमेंट करो वीडियो के नीचे कोई डाउट है तो ठीक है ठीक है ठीक यू